ओम श्री विश्णवे नम्हा, ओम श्री ब्रस्पति नम्हा, आज ब्रस्पतिवार की दिन सुनिये ब्रस्पति देपता की संपुन कथा पौरानिक कथा के नुसार प्राचीन समय की बात है, एक बड़ा प्रतापी और दानी राजा था वह प्रत्य गुरुवार को वरत रखता और पूजा किया करता ये बात उसकी रानी को अच्छी नहीं लगती ना वह वरत करती और ना ही किसी को एक भी पैसा दान में देती और राजा को भी ऐसा करने से मना किया करती एक समय की बात है कि राजा शिकार खेलने वन को चले गए घर पर रानी और दासी अकेली थी उसी समय गुरु ब्रस्पती साधू का रूप धारण कर राजा के दरवाजे पर भिक्षा मांगने गए साधू ने रानी से भिक्षा मांगी तब वह कहने लगी हे साधू माराज मैं तो इस दान और पुर्णी से तंग आ गई हूँ आप कोई ऐसा उपाय बताए जिससे ये सारा धन नस्ठ हो जाए और मैं आराम से रह सकूँ तब साधू रूपी ब्रस्पती देव कहने लगे हे देवी तुम बड़ी विचित्र हो संतान और धन से भी कोई दुखी होता है अगर तुम्हारे पास धन अधिक है तो इसे शुबकार्यों में लगाओ जिससे तुम्हारे दोनों लोग सुधरे परन्तु साधू की इन बातों से रानी खुश नहीं हुई उसने कहा महराज मुझे ऐसे धन की आवश्यक्ता नहीं जिसे मैं दान दू और जिसको संभालने में ही मेरा सारा समय नस्ठ हो जाए साधू कहने लगे अगर तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो जैसा मैं तुम्हें बताता हूँ तुम वैसा ही करना ब्रस्पतिवार के दिन तुम घर को गोबर से लीपना अपने केशों को पीली मिट्टी से धोना केशों को धोते समय इसनान करना राजा से हजामत बनवाने को कहना भोजन में मांस मदीरा खाना और कपड़ा धोबी के यहां धुलने डालना इस प्रकार साथ ब्रस्पतिवार करने से तुमारा समस्त धन नस्ठ हो जाएगा ऐसा कहकर साधू बने ब्रस्पतिदेव अंतरध्यान हो गए साधू के कहे अनुसार राणी को करते हुए केवल दीन ब्रस्पतिवार ही वीते थे कि उसकी समस्त धन संपत्ती नस्ठ हो गई अब भोजन के लिए परिवार तरसने लगा एक दिन राजा रानी से बोला है रानी तुम यहीं रहो मैं दूसरे देश को जाता हूं क्योंकि यहाँ पर मुझे सभी जानते हैं इसले मैं कोई छोटा कारे नहीं कर सकता ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया वहाँ वह जंगल से लकड़ी काट कर लाता और शहर में बेशता इसी तरह वह अपना जीवन बिताने लगा इधर राजा के बिना रानी और दासी दुखी रहने लगी एक समय जब रानी और दासी को साथ दिन बिना भोजन के रहना पड़ा तब रानी ने अपनी दासी से कहा ये दासी पासी के नगर में मेरी बहन रहती है वह बड़ी धनवान है तू उसके पास जा और कुछ लेकर आ ताकि थोड़ा बहुत गुजर बसर हो जाए दासी रानी की बहन के पास गई उस दिन ब्रस्पतिवार था रानी की बहन उस समय ब्रस्पतिवार की कथा सुन रही थी दासी ने रानी की बहन को अपनी रानी का संदेश दिया लेकिन रानी की बहन ने कोई उतर नहीं दिया जब दासी को रानी की बहन से कोई उतर नहीं मिला तो वह बहुत दुखी हुई उसे क्रोध भी आया दासी ने वापस आकर रानी को सारी बात बताई सुनकर रानी ने अपने भागी को कोसा उधर राने की बहन ने सोचा कि मेरी बहन की दासी आई थी परन्तु मैं उससे नहीं बोली इससे वह बहुत दुखी हुई होगी कथा सुनकर और पूजन समाप कर वह अपनी बहन के घर गई और कहने लगी ये बहन मैं ब्रिस्पतिवार का वृत कर रही थी तुम्हारी दासी गई परन्तु जब तक कथा होती है तब तक न उठते हैं न बोलते हैं इसलिए मैं नहीं बोली कहो दासी क्यों गई थी तब रानी कहने लगी बहन हमारे घर अनाज नहीं था ऐसा कहते कहते रानी की आँखे भर आई उसने दासीों समेत भूखा रहने की बात भी अपनी बहन को बताई रानी की बहन बोली देखो ब्रसपतिदेव भगवान सबकी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं देखो शायद तुम्हारे घर में अनाज रखा हो ये सुनकर दासी घर के अंदर गई तो वहाँ उसे एक घड़ा अनाज का भरा मिल गया उसे बड़ी हैरानी हुई क्योंकि उसने तो एक-एक बरतन देख लिया था उसने बाहर आकर रानी को बताया दासी रानी से कहने लगी हे रानी जब हमको भोजन नहीं मिलता तो हम व्रत ही तो करते हैं इसलिए क्यों न इनसे व्रत और कथा की विधी पूछ ली जाए हम भी व्रत किया करेंगे दासी के कहने पर रानी ने अपनी बहन से ब्रस्पतिवार व्रत के बारे में पूछा उसकी बहन ने बताया ब्रस्पतिवार के व्रत में चने की डाल और मुनक्का से विश्णु भगवान का केले की जड़ में पूजन करे और दीपक जलाएं पीला भोजन करें और कथा सुनें इससे ब्रस्पतिदे भगवान प्रसन होते हैं और मनुकामना पूर्ण करते हैं व्रत और पूजन की विधी बताकर राने की बहन अपने घर लोटाई राने और दासी दोनों ने निश्चे किया कि ब्रस्पतिदे भगवान का पूजन जरूर करेंगे साथ रोज बाद जब ब्रस्पतिवार आया तब उन्होंने व्रत रखा गुड़ साल में जाकर चना और गुड़ बीन लाई और उसकी दाल से केले की जड़ तथा विष्णु भगवान का पूजन किया अब पीला भोजन कहां से आये तोनों बड़ी दुखी हुई इसे तुम दोनों गृहन करना दासी भोजन पाकर बहुत प्रसं हुई उसने रानी को सारी बात बताई उसके बात सेवे प्रत्येक ब्रस्पतिवार को गुरु भगवान का वृत और पूजन करने लगी ब्रस्पति भगवान की करपास से उनके पास धन हो गया पर तो रानी फिर पहले की तरह आलस करने लगी तब दासी बोली देखो रानी तुम पहले भी इसी प्रकार आलस करती थी तुम्हें धन रखने में कस्ठ होता था इसी कारण सभी धन नस्ठ हो गया अब ब्रिस्पति दे भगवान की किरपा से धन मिला है तो तुम्हें फिर आलस होता है बड़ी मुसीबतों के बाद हमने ये धन पाया है इसलिए हमें अब दान पुर्णि करना चाहिए अब तुम भू के मनिश्यों को भोजन कराओ प्याउ लगवाओ ब्रहमनों को दान दो कुआ तलाब बावड़ी आदी का निर्मान कराओ मंदिर पाठशाला बनवा कर ग्यान दान दो कुवारी कन्याओं का विभा करवाओ अर्था धन को शुबकार्यों में खर्च करो जिससे तुम्हारे कुल का यश्पढ़े तथा स्वर्ग प्राप्त और पितर प्रसन हो तब दासी की बात मान कर रानी शुबकर्म करने लगी जिससे उसका यश्प फैलने लगा एक दिन रानी और दासी आपस में विचार करने लगी कि न जाने राजा किस तरशा में होंगे उनकी कोई खोज खबर भी नहीं है उन्होंने श्रद्धा पूर्वक ब्रस्पती भगवान से प्रार्थना की कि राजा जहां गहीं भी हो शिग्र वापस आ जाए उधर राजा परदेश में बहुत दुखी रहने लगा वह प्रति दिन जंगल से लकड़ी बीन कर ला था और उसे शेहर में बेचकर अपने दुखी जीवन को बड़ी कठिनाई से बिता रहा था एक दिन दुखी होकर अपनी पुरानी बातों को याद करके वह रोने लगा और उदास हो गया उसी समय राजा के पास ब्रस्पति देव सादू के वेश में आकर बोले ये लकड़ारे तुम इस सुनसान जंगल में किस चिंता में बैठिये हो मुझे बताओ ये सुनकर राजा की आँखों में आशु भराए सादू को परणाम करके राजा ने अपनी पूरी कहानी सुना दि महत्मद अयालू होते हैं वे राजा से बोले है राजा तुम्हारी पतनी ने ब्रस्पति देव के प्रती अपराद किया था जिसके कारण तुम्हारी ये दशा होई अब तुम चिंता मत करो भगवान तुम्हें पहले से अधिक धन देंगे देखो तुम्हारी पत्नी ने ब्रस्पतिवार का व्रत प्रारम कर दिया है अब तुम भी ब्रस्पतिवार का व्रत करके चने की डाल और गुर जल के लोटे में डाल कर केले का पूजन करो फिर कथा कहो या सुनो भगवान तुम्हारी सभी कामनाओं को पूर्ण करेंगे साधू की बात सुनकर राजा बोला हे प्रभो लकडी बेचकर तो इतना पैसाद भी नहीं मिलता जिससे भोजन के बाद में कुछ बचा सकूँ और मैंने रात में पनी रानी को व्याकुल दिखा है मेरे पास कोई साधन नहीं जिससे उसका समजार जान सकूँ फिर मैं कौनसी कहानी कहूँ ये भी मुझको नहीं पता साधू महराज कहने लगे हे राजा मन में ब्रिस्पति भगवान के पूजन वृत का निश्चे करो वे स्वेम तुम्हारे ले कोई रहा बना देंगे ब्रिस्पतिवार के दिन तुम रोजाना की तरह लकडिया लेकर शहर में जाना तुम्हें रोज से दो गुना धन मिलेगा जिससे तुम भलिभाती भोजन कर लोगे और प्रिस्पतिदेव की पूजा का समान भी आ जावेगा जो तुमने प्रिस्पतिवार की कहानी के बारे में पूछा है वे इस प्रकार है प्राचीन काल में एक बहुती निर्थन ब्रहमट था उसके कोई संतान नहीं थी वे नित्य पूजा पाठ करता लेकिन उसकी इस्तरी ना तो इसनान करती ना किसी देवता का पूजन करती इस कारण ब्रहमट देवता बहुत दुखी रहते थे फिर भगवान की कृपा से ब्रहमट के यहाँ कन्या उत्पन होई वे कन्या बड़ी होने लगी प्रातहकाल इसनान करके वे भगवान विश्नु का जब करती ब्रिस्पतिवार का व्रत भी करने लगी पूजा पाठ समाप कर पार्षाला जाती तो वे अपनी मुठी में जो भरके ले जाती और पार्षाला के मार्ग में डालती जाती लोटते समय वही जो स्वर्ण के हो जाते तो उनको बीन कर घर ले आती एक दिन वह बालिका सूप में उन सोने के जोगों फटक कर साफ कर रही थी कि तभी उसकी माने देख लिया और कहने लगी हे बेटी सोने के जोको फटकने के लिए तो सोने का सूप भी होना चाहिए दूसरे दिन गुरवार था कन्या ने व्रत रखा और ब्रस्पति देव से सोने का सूप देने की प्रार्थना की ब्रस्पति देव ने उसकी प्रार्थना स्विकार कर ली रोजाना की तरह वे कन्या जो फैलाती हुई पाठशाला चली गई पाठशाला से लोटकर जब वे जो बीन रही थी तब रिस्पतिदेव की कृपा से उसे सोने का सूप भी मिल गया उसे वे घर ले आई और उससे जो साफ करने लगी परंत उसकी मां का वही ढंग रहा एक दिन की बात है वे कन्या सोने के सूप में जो साफ कर रही थी उसी समय उस नगर कर राजकुमार वहा से निकला कन्या के रूप और कार्य को देखकर वे उस पर मोहित हो गया राजमहल आकर वे भोजन तथा जल त्याग कर उदास होकर लेट गया राजा को जब राजकुमार द्वारा अनजल त्यागने का समचार ग्यात हुआ तब वे अपने मंत्रियों के साथ अपने पुत्र के पास गया और कारण पूछा राजकुमार ने राजा को उस लड़की के घर का पता भी बता दिया मंत्री उस लड़की के घर गया मंत्री ने ब्रहमण के समक्ष राजा की ओर से निवेदन किया और कुछी समय बाद ब्रहमण की कन्या का विवा राजकुमार के साथ संपर्न हो गया कन्या के घर से जाते ही ब्रहमण देपता के घर में पहले की तरह गरीबी का निवास हो गया एक दिन दुखी होकर ब्रहमन अपनी पुत्री से मिलने गए बेटी ने पिता की दुखी अवस्था को देखा और अपनी मा का हाल पूछा ब्रहमन देपता ने सभी हाल कह सुनाया तब कन्या ने बहुत सद्धन देकर अपनी पिता को विदा कर दिया लेकिन कुछ दिन के बाद फिर वही हाल हो गया ब्रहमन फिर अपनी कन्या के यहां गया और सभी हाल कहा तो पुत्री बोली है पिता जी आप माता जी को यहां लिवालाओ मैं उन्हें वह विधी बता दूँगी जिससे गरीबी दूर हो जाए ब्रहमन देवता अपनी पत्नी को साथ लेकर अपनी पुत्री के पास राजमहल पहुँचे तब पुत्री अपनी मा को समझाने लगी हे मा तुम प्रात्यकाल इस नानादी करके विश्णु भगवान का पूजन करो तो सब दरिदर्ता दूर हो जाएगी परंत उसकी मा ने उसकी एक बाद भी नहीं मानी वह प्रात्यकाल उठकर अपनी पुत्री की बची जूठन को खा लेती थी एक दिन उसकी पुत्री को बहुत गुसा आया उसने अपनी मा को एक कोटरी में बंद कर दिया प्रात है उसे इस नानादी करा के पूजा पाठ करवाया तो उसकी मा की बुद्धी ठीक हो गई इसकी बाद वे नियम से पूजा पाठ करने लगी और प्रतेग ब्रिस्पतिवार को व्रत भी रखने लगी इस व्रत के प्रभाव से मृत्य के बाद वे स्वर्ग को गई वे ब्रहमण देवता भी सुकूरवक इस लोग का सुक भोग कर स्वर्ग को प्राप्थ हुए इस तरह कहानी कहकर साधू बने देवता वहां से आलोप हो गई दीरे-दीरे समय बीतने पर फिर ब्रस्पतिवार का दिन आया राजा जंगल से लकडी काट कर शहर में बेचने गया उसे उस दिन और दिनों से अधिक धन मिला राजा ने चनागुर आदी लाकर ब्रस्पतिवार का वरत किया उस दिन से उसके सभी कलेश तूरवे परन्तु जब अगले गुरवार का दिन आया तो वह ब्रस्पतिवार का वरत करना भूल गया इसी कारण ब्रस्पतिभगवार नराज हो गए उस दिन उस नगर के राजा ने विशाल यगी का आयोजन किया था तर था अपने समस्त राजी में घोशना करवा दी कि सभी मेरे यहां भोजन करने आये किसी के घर चूला ना जले और इस आग्या को जो न मानेगा उसको फांसी की सजा दी जाएगी राजा की आग्या नुसार राजे के सभी निवासी राजा के भोज में सम्मिलित हुए लेकिन लकड़हारा कुछ देर से पहुँचा इसलिए राजा उसको अपने साथ महल मिले गए जब राजा लकड़हारे को भूजन करा रहे थे तब राणी की द्रस्टी उस खूटी पर पड़ी जिस पर उसका हार लटका हुआ था उसे हार खूटी पर लटका दिखाई नहीं दिया राणी को निश्य हो गया कि मेरा हार इसी लकड़हारे ने चुरा लिया है उसी समय सैनिकों को बुलवा कर उसको जेल में डलवा दिया अब लकड़हरा जेल में विचार करने लगा कि नजाने कौन से पूर्व जनम के कर्म से मुझे ये दुख प्राप्थ हुआ है और जंगल में मिले साधू को याद करने लगा ततकाल ब्रस्पतिदेव साधू के रूप में प्रकट हो गए और कहने लगे अरे मुर्ख तूने ब्रस्पतिदेवता की कथा नहीं की उसी कारण तुझे ये दुख प्राप्थ हुआ है अब चिंता मत कर ब्रस्पतिवार के दिन जेल खाने के दरवाजे पर तुझे चार पैसे पड़े मिलेंगे उनसे तू ब्रस्पतिवार की पूजा करना तो तेरे सभी कष्ट दूर हो जाएंगे अगले प्रस्पतिवार उसे जेल के द्वार पर चार पैसे मिले राजा ने पूजा का समान मगा कर गथा कही और परसाद बाटा उसी रात में ब्रस्पति देव ने उस नगर के राजा को सपन में कहा हे राजा तुने जिसे जेल में बंद किया है उसे कल छोड़ देना वह निर्दोश है राजा प्रात्यकाल उठा और खूटी पर हाट रंगा देखकर लकड़ हारे को बुलाकक शमा मागी तथा राजा के योगी सुन्दर वस्त्र आपुशन भेट कर उसे विदा किया गुरुदेव की आगिया के अनुसार राजा अब अपने नगर को चल दिया राजा जब नगर के निकट पहुँचा तो उसे बड़ा ही आश्चर हुआ नगर में पहले से अधिक बाग, तलाब और कुए तदा बहुत सी धर्मशालाएं मंदिरादी बने हुए थे राजा ने पूछा ये किसका बाग और धर्मशाला है तब नगर के सभी लोग कहने लगे ये सब राणी और दासी द्वारा बनवाए गए हैं राजा को आश्चर हुआ और गुस्सा भी आया कि उसकी अनुपस्थिती में राणी के पास धन कहां से आया होगा उधर जब राणी ने ये खबर सुनी कि राजा आ रहे हैं तो उसने पनी दासी से कहा ये दासी देख राजा हमको कितनी बुरी हालत में छोड़ गए थे वो हमारी ऐसी हालत देख कर लोटना जाएं इसलिए तू दरवाजे पर खड़ी हो जा राणी की आग्या नुसार दासी दरवाजे पर खड़ी हो गई और जब राजा आये तो उन्हें अपने साथ महल में लिवा लाई तब राजा ने क्रोध करके अपनी तलवार निकाली और पूछने लगा बताओ ये धन तुम्हें कैसे प्राप्थ हुआ तब राणी ने सारी कथा कह सुनाई राजा ने निश्चे किया कि मैं रोजाना दिन में तीन बार कहानी कहा करूँगा और रोज ही व्रत किया करूँगा आप हर समय राजा के दुपटे में चने की दाल बंधी रहती तथा दिन में तीन बार कथा कहता एक रोज राजा ने विचार किया कि चलो अपनी बहन के यहां हो आएं इस तरह निश्चे करके वह राजा घोडे पर सवार होकर अपनी बहन के यहां चल दिया मार्ग मेर्स ने देखा कि कुछ आदमी एक मुर्दे को लिये जा रहे हैं उन्हें रोकर राजा कहने लगा अरे भाईयो मेरी ब्रिस्पतिवार की कथा सुन लो वे बोले लो हमारा तो आदमी मर गया है इसको अपनी कथा की पड़ी है परन तो कुछ आदमी बोले अच्छा कहो हम तुम्हारी कथा भी सुनेंगे राजा ने दाल निकाली और अपनी कथा कहनी शुरू कर दी जब कथा आधी हुई तो मुर्दा हिलने लगा जब कथा समाप्त हुई तो राम राम करके वह मनुष्य खड़ा हो गया राजा आगे बढ़ा उसे चलते चलते शाम हो गई आगे मार्ग में उसे एक किसान खेत में हल चलाता मिला राजा ने उससे भी कथा सुनने का आगरे किया लेकिन वे नहीं माना राजा आगे चल पड़ा राजा के हट्ते ही बैल पच्छार खा कर गिर गए और किसान के पेट में बहुत जोर से दर्ध होने लगा उसी समय किसान की मा रोटी लेकर आई उसने जब देखा तो अपने पुत्र से सब हाल पूछा बेटे ने सबी हाल बता दिया बुढ़िया दोड़ी दोड़ी उस गुड़ सवार के पास पहुँची और उससे बोली मैं तेरी कथा सुनूँगी तु अपनी कथा मेरे खेट पर ही चल कर कहना तब राजा ने लौट कर बुढ़िया के खेट पर जाकर कथा कही जिसके सुनते ही बैल खड़े हो गए तथा किसान के पेट का दर्द भी बंद हो गया अब राजा अपनी बेहन के घर पहुँच गया बेहन ने भाई की खूब बहमाने की दूसरे रोज प्रातेकाल राजा जगा तो वह देखने लगा कि सब लोग भोजन कर रहे है राजा ने अपनी बेहन से पूछा कि ऐसा कोई मनुष्य है जिसने भोजन ना किया हो जो मेरी ब्रिस्पतिवार की कथा सुले तब बहन बोली है भाईया ये देश ऐसा ही है यहां लोग पहले भोजन करते हैं बाद में कोई अन्य काम करते हैं फिर वह एक कुमार के घर गई जिसका लड़का बिमार था उसे मालुम हुआ कि उसके यहां तीन दिन से किसी ने भोजन नहीं किया है राणी ने अपने भाई की कथा सुनने के लिए कुमार से कहा तब है तयार हो गया राजा ने जाकर ब्रस्पतिवार की कथा कही जिसको सुनकर उसका लड़का ठीक हो गया अब तो राजा की परशंसा होने लगी एक दिन राजा ने पनी बहन से कहा बहन, अब मैं अपने घर जाओंगा, तुम भी दयार हो जाओ राजा की बहन ने पनी साथ से पने भाई के साथ जाने के आग्या मागी सास बोली हाँ चली जा मगर अपने लड़के को मतले कर जाना जोकि तेरे भाई के कोई संतान नहीं होती है बहन ने अपने भाई से कहा है भाईया मैं तो चलूँगी मगर कोई बालक नहीं जाएगा तब राजा कहने लगा कि जब बालक ही नहीं जाएगे तब तुम भी चल कर क्या करोगी और अपनी बहन को भी छोड़कर दुखी मन से राजा अपने नगर को लोटाया राजा ने अपने राणी से सारी कथाक बताई और बिना भोजन किये वे शयया पर लेट गया राणी बोली है प्रभो ब्रस्पतिदेव ने हमें सब कुछ दिया है वे हमें संतान भी अवश्य देंगे उसी राद ब्रस्पतिदेव ने राजा को सपन में कहा है राजा उठ सभी सोच त्यार दे तेरी राणी गर्ब से है राजा को ये जानकर बड़ी खुची हुई नवे महिने राणी के गर्ब से एक सुन्दर पुत्र पैदा हुआ तब राजा बोला है राणी इस तरी बिना भोजन के रह सकती है पर बिना कहे नहीं रह सकती जब मेरी बहन आये तब तो मुझसे कोछ मत कहना राणी ने हा कर दी जब राजा की बहन ने ये शुब समचार सुना तो वह बहुत खुशी हुई और बधाई लेकर अपने भाई के यहाई राणी ने तब उसे आने का उलहना दिया जब भाई अपने साथ ला रहे थे तब तो टाल गई उनके साथ नहीं आई और आज अपने आप ही भागी भागी बिना बुलाए आ गई तब राजा की बहन बोली भाई मैं इस प्रतार ना कहती तो तुम्हारे गर उलाद कैसे होती ब्रस्पति देव सभी कामनाई पूर्ण करते हैं जो सद्भावना पुर्वक ब्रस्पतिवार का व्रत करता है और कथा पढ़ता है अत्वा सुनता है और दूसरों को सुनाता है ब्रस्पति देव उसकी सभी मनुकामनाई पूर्ण करते हैं उसकी सदय व्रक्षा करते हैं जो संसार में सत्भावना से गुरुदेव का पूजन और व्रत सची हर्दय से करते हैं उनकी सभी कामनाएं वैसे ही पूर्ण हो जाती हैं। जे